अब हम एक छोटी सी कृति करते हैं। एक बोतल लीजिए, उसे पानी से आधी ही भरिए। उस बोतल में जहाँ तक पानी है वहाँ पर एक निशान बनाइए। अब बोतल को फ्रीजर में रखिए। अभी पूरे पानी का बर्फ होने तक बोतल को फ्रीजर में ही रहने दीजिए। अब इस बात का निरीक्षण करें कि क्या बर्फ का स्तर हमने बोतल पर पानी के लिए किए हुए निशान जितना है। हम देख सकते हैं कि ये स्तर समान नहीं है। वास्तव में ये स्तर थोड़ा बढ़ गया है। इसका अर्थ ये हुआ कि जब पानी बर्फ में बदल जाता है तब उसका आयतन बढ़ जाता है। अब एक गिलास में पानी लीजिए, गिलास को फ्रीजर में रखिए। 10 से 15 मिनटों के बाद तुरंत ग्लास बाहर निकाल लीजिए। अब निरीक्षण कीजिए, क्या बर्फ समान रूप से जम पाया है? क्या सिर्फ ग्लास के तले में जम पाया है या सिर्फ पृष्ठभाग पर तैयार हो पाया है? हम देख सकते हैं कि पानी के पृष्ठभाग पर बर्फ की अत्यंत पतली सी परत तैयार हुई है। पानी की निचली सतह पर बर्फ तैयार नहीं हो पाया है। इसके आधार पर हम ऐसा निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि पानी के बर्फ होने की प्रक्रिया पानी की ऊपरी सतह से अर्थात पृष्ठभाग से शुरू होती है। सामान्यतः जब पदार्थ ठंडा होता है तब उसका घनत्व बढ़ता है और आयतन कम हो जाता है। ये नियम पानी पर लागू नहीं होता। पानी अत्यंत असामान्य रूप से व्यवहार करता है, इसीलिए इसे पानी की महत्वपूर्ण विशेषता को असंगत व्यवहार कहते हैं। अब हम पानी का असंगत व्यवहार क्या होता है इसके बारे में अध्ययन करने वाले हैं। जब पानी सामान्य तापमान में ठंडा होने लगता है तब उसका घनत्व अन्य द्रव पदार्थों के समान बढ़ने लगता है। जब पानी का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से कम होता है तब पानी का घनत्व कम होता है और उसका आयतन अर्थात वॉल्यूम बढ़ना शुरू हो जाता है। इस कारण 40 डिग्री सेल्सियस तापमान में पानी का प्रसरण होता है। इस प्रकार पानी का 40 डिग्री से कम होने पर प्रसरित होना ही पानी का असामान्य व्यवहार है, जिसे पानी का असंगत व्यवहार कहा जाता है।
इसीलिए ठंड में जब तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस से कम होने पर तालाब और नदियाँ जम जाती हैं, 40 सेल्सियस तापमान में पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। इसी कारण वह निचली सतह का निर्माण करता है और जैसे जैसे तापमान कम होता जाता है, पानी बर्फ में परिवर्तित होना शुरू हो जाता है और यह ऊपरी सतह का निर्माण करता है। चूँकि बर्फ का घनत्व पानी से कम होता है, इसलिए बर्फ पानी पर तैरती है। जब पानी का बर्फ में रूपांतरण होता है, तब बर्फ प्रसरित होती है और सभी सीमाओं को बंद कर देती है। इस कारण पानी एक प्रकार से अवरोध करने वाली परत का निर्माण करता है, जिस कारण बर्फ की सतह से नीचे जो पानी का भाग होता है वह तापमान के कम होते हुए भी जमता नहीं है। इस बर्फ के अवरोध करने वाली परत के कारण ही पानी की सबसे निचली सतह का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस ही रहता है और वह जम नहीं पाता। इस कारण जलचर पानी की निचली सतह पर आसानी से जीवित रह पाते हैं। नदी की तुलना में समुद्र के पानी में तैरना आसान क्यों है? दो गिलास पानी लीजिए, ए और बी। बी इस गिलास में तीन चार चम्मच नमक डालिए। ठीक तरीके से हिलाइए ताकि नमक पानी में पूर्ण रूप से घुल जाए। अब एक नींबू लीजिए, वह एक गिलास में डालिए और निरीक्षण कीजिए। अब वही नींबू निकालकर कपड़े से पोंछकर बी गिलास में डालिए और निरीक्षण कीजिए। ये निरीक्षण आप अपनी कॉपी में भी लिख सकते हैं। ए गिलास में नींबू डूबता है और बी गिलास में नींबू तैरता है। क्या आप बता सकते हैं क्यों? ने गिलास बी में नमक डाला और नमक पानी में पूर्ण रूप से घुल जाने के कारण पानी का घनत्व बढ़ गया। समुद्र के पानी के साथ भी यही होता है। समुद्र के पानी का घनत्व कुएँ या तालाब के पानी से अधिक रहता है। इस कारण समुद्र के पानी में तैरना आसान होता है। पिछली कृति में जब हमने पानी में नमक डाला तब हम नमक के कण देख सके, लेकिन पानी में घुल जाने के बाद वे अदृश्य हो गए। क्या आपने विचार किया है ऐसा क्यों हुआ होगा? पानी में डालने के बाद नमक फैल जाता है और नमक के कण छोटे-छोटे हो जाते हैं, तब वे दिखाई नहीं पड़ते। इसका अर्थ ये है कि पानी में पूर्णतया घुल जाने के बाद उनका सजातीय मिश्रण तैयार हो जाता है। नमक पानी में घुल जाता है और नमक और पानी का जो मिश्रण तैयार होता है उसे विलयन कहते हैं। इस कृति में यह नमक का विलयन है।
नमक यह ऐसा पदार्थ है जो द्रव में घुल जाता है, इस कारण उसे विलेय कहते हैं। पानी यह ऐसा पदार्थ है जिसमें नमक घुल जाता है, इसलिए उसे विलेयक कहते हैं। पानी में अनेक पदार्थ घुल जाते हैं, इस कारण पानी को वैश्विक विलेयक कहा जाता है। सफाई करने के लिए भी पानी का उपयोग होता है, जैसे स्नान या कपड़े धोने के लिए। पानी ठंडा करता है, इसलिए पानी एक अच्छा शीतलक है। मोटर के इंजन का तापमान कम रखने के लिए पानी का उपयोग होता है। तरलता ये पानी की विशेषता होने के कारण पानी का उपयोग यातायात में और जल विद्युत निर्माण के लिए किया जाता है।